Assalamu alaikum students of class 3. I am your science teacher Miss Afra Imran. Ji students, आज हम unit two health and safety के बारे में पढ़ेंगे। स्टूडेंट्स, आपको मालूम है कि जो मशीनें होती हैं, अगर हम उनकी देखभाल नहीं करेंगे तो वो बहुत जल्द ख़राब हो जाएंगी। उनको आराम से इस्तेमाल नहीं करेंगे तो वो टूट सकती हैं। काफ़ी लंबे अरसे तक इस्तेमाल ना करने की सूरत में उनमें जंग भी लग जाता है। हम मशीनों का इस्तेमाल आराम से करें और उनका ख्याल रखें, उन पर मिट्टी ना लगने दें तो वो लंबे अरसे तक सही काम करेंगी। बिल्कुल इसी तरह हम इंसान भी मशीन की तरह होते हैं। अगर हम अपनी सेहत का ख्याल रखेंगे तो बेहतर अंदाज में काम कर सकते हैं, लेकिन अगर हम अपना ख्याल नहीं रखेंगे तो हम जल्द ही बीमार पड़ जाएंगे और अपना काम बेहतर तरीके से सरंजाम नहीं दे सकेंगे। अच्छी ग़िज़ा का इस्तेमाल, रोज़ाना वर्जिश करना, ताज़ी हवा में सांस लेना, मुकम्मल नींद लेना और अपनी आदतों को साफ सुथरा रखना हमारी जिस्मानी सेहत को अच्छा रखने में मददगार साबित होते हैं। एक्सरसाइज, वर्जिश करने से हमारी बोन्स और मसल्स स्ट्रॉन्ग रहते हैं और ये हिफ्ज़ान सेहत के लिए मुफीद हैं। रोज़ाना सुबह के वक्त या शाम के वक्त चहलकदमी करना, भागना दौड़ना, मुख्तलिफ स्पोर्ट्स एक्टिविटी में हिस्सा लेना, तैराकी करना हमारी अच्छी सेहत को बरकरार रखने में मददगार साबित होते हैं। अच्छा स्टूडेंट्स, एक हेल्दी डाइट क्या होती है? जिसमें आप फल और सब्जियों का इस्तेमाल करें, अनाज और दालों का इस्तेमाल करें, dairy products, nuts, eggs, fishes का इस्तेमाल करें, मीट का इस्तेमाल करें और फैट्स एंड शुगर्स का भी इस्तेमाल करें, क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। तो ये हमारी एक बैलेंस डाइट है जिसमें हम तमाम चीज़ों का इस्तेमाल करें। ऐसा ना हो कि किसी एक चीज़ का ज़्यादा इस्तेमाल करें और किसी चीज़ का बहुत ही कम। स्टूडेंट्स, अब फैट्स में गुड फैट्स भी होते हैं और बैड फैट्स भी होते हैं। बैड फैट्स में chicken nuggets, fried chicken, French fries, pastries, microwave popcorn, pizza, muffins, ऐसी तमाम चीज़ों में बैड फैट्स मौजूद होते हैं। इसलिए ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल हमें अपनी खुराक में कम से कम करना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ें वैसे तो बहुत मज़ेदार होती हैं लेकिन हकीकत में हमारी सेहत के लिए नुकसानदेह हैं।
जबकि गुड फैट्स किसमें होते हैं? जो नट्स होते हैं, फिशेस होती हैं, cheese, dark chocolate, avocados, coconut, दही, इनमें गुड फैट्स मौजूद होते हैं। इनके अलावा भी बहुत सी चीज़ें हैं जिनमें गुड फैट्स होते हैं और हमें इनका ही इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए। स्लीप एंड रेस्ट। स्टूडेंट्स, रात की नींद के हवाले से बात की जाए तो वो बहुत ही हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी है। एक अच्छी नींद हमारी बॉडी की नीड होती है। अगर हम रात को देर तक जागेंगे, नींद पूरी ना होने की सूरत में हम फ्रेश महसूस नहीं कर सकेंगे और इससे हम एक काम पे फोकस भी नहीं कर पाते। और ये आपको अच्छी तरह मालूम है कि अच्छी नींद ना लेने की सूरत में ना सिर्फ बॉडी पर बुरा असर पड़ता है बल्कि हमारे दिमाग भी मुतासर होता है। आपकी बुक में बताया हुआ है कि आठ साल बच्चे को दस घंटे की नींद की ज़रूरत होती है। इसके अलावा मैंने आपको स्लाइड में भी बताया हुआ है कि जो स्कूल गोइंग चिल्ड्रन होते हैं, जो छः से तीन साल की उम्र के जो बच्चे होते हैं, उनको नौ से ग्यारह घंटे की नींद रिकमेंड की जाती है, उनको लेनी चाहिए। और जो चौदह से सत्रह साल के जो होते हैं उनको आठ से दस घंटे की नींद रिकमेंड की जाती है। जो अट्ठारह से पच्चीस साल की उम्र के जो लोग होते हैं उनको सात से नौ घंटे की नींद लेनी चाहिए। और जो ट्वेंटी सिक्स से सिक्सटी फोर इयर्स के जो लोग होते हैं उनको सात से नौ घंटे की नींद उनको भी लेनी चाहिए। और जो सिक्सटी फाइव प्लस यानी जो सिक्सटी फाइव से ऊपर की उम्र के जो लोग होते हैं उनको सात से आठ घंटे की नींद रिकमेंड की जाती है। सेफ स्टूडेंट्स, आपको मालूम है कि हमारी दुनिया बहुत खूबसूरत है और इसमें मौजूद चीज़ें भी बहुत खुशनुमा हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो हमारे लिए नुकसानदेह हैं। इसलिए हमें हर काम को देखकर करना चाहिए और सोच समझ कर करना चाहिए ये कहीं हमें कोई चीज़ नुकसान ना पहुंचा जाए। मिसाल के तौर पर जो फायरवर्क्स हैं होते हैं वो बज़ाहिर तो दिखने में बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन बहुत सी इंजरीज का भी सबब बनते हैं। लिहाजा आप जहाँ कहीं भी हों चीज़ों का ध्यान से इस्तेमाल करें कि कहीं कोई चीज़ आपको नुकसान ना पहुँचा जाए। तो आज हमने एक हेल्दी डाइट के बारे में पढ़ा कि एक हेल्दी डाइट, एक बैलेंस डाइट क्या होती है, और फिर हमने ये भी पढ़ा कि हमें एक अच्छी नींद लेनी चाहिए और एक्सरसाइज भी करनी चाहिए। और हमने ये भी बताया, हमने ये भी पढ़ा कि जो जो डेंजरस जो चीज़ें होती हैं जो हमें नुकसान पहुंचा सकती हैं, हमें उनसे दूर रहना चाहिए। तो मुझे उम्मीद है कि आपको आज का ये लेक्चर समझ आ गया होगा। Thank you, अल्लाह हाफिज़।